नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका UPSC Unstoppables में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और अपने एग्जाम्स की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट वॉरफेयर की बात करने जा रहे हैं। एक तरह का युद्ध चल रहा है, लेकिन ये हथियारों से लड़ने वाला युद्ध नहीं है। यहाँ पर बात हो रही है टेक्नोलॉजिकल वॉरफेयर की। यहाँ पर रेस लगी हुई है यूएस और चाइना के अंदर कि कौन सा देश एक दूसरे से आगे निकलेगा। जहां तक बात बात है सेमीकंडक्टर चिप manufacturing की। क्या होती है सेमीकंडक्टर चिप manufacturing, क्या है ये पूरी वॉरफेयर, इस पूरे इस पूरे सिनेरियो को स्टडी करेंगे। और साथ ही में ये जो आज चिप वॉरफेयर चल रही है, चिप वॉर जो चल रही है, ये रेस जो चल रही है यूएस और चाइना के बीच में, ये जुड़ी हुई है आज से दो तीन साल पहले यूएस और चाइना में। और चाइना को लेकर बाकी जो यूरोपियन कंट्रीज, इंडिया ने भी कुछ चाइनीज कंपनीज के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई थी कि हम आपसे फाइव जी, फाइव जी जो टेक्नोलॉजी के इक्विपमेंट्स हैं वो नहीं खरीदेंगे। और इसी दौरान हमें देखने को मिलता है टेक्नोलॉजिकल वॉरफेयर जो शुरू हुआ था 2020 में, आज भी वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। और चिप manufacturing को लेकर ये पूरी जो रेस है इसको स्टडी करेंगे, ठीक है। तो ये एक तरह की यहाँ पर US-China rivalry चल रही है और यहाँ पर देखते हैं कि अब इसके अंदर कौन सी ऐसी चीज हुई है जिसकी वजह से आज इस न्यूज को हम डिस्कस कर रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले यहां पर देखते हैं कि मेंस और प्रीलिम्स में कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं 2017 में। तो 2017 का अगर आप क्वेश्चन यहां पर देखेंगे तो यहां पर बात कर रहा है China is using the economic relations positive trade surplus as a tool to develop potential military power. यानी कि चाइना क्या कर रहा है, अपने व्यापार को और व्यापार में होने वाले फायदे को अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए इस्तेमाल यहां पर कर रहा है और एशिया में अपना स्टेटस बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। और इंडिया के लिए, बाकी नेबरिंग कंट्रीज के लिए क्या चैलेंजेस हैं वो डिस्कस करने हैं, ठीक है। अब यहां पर भी जो देश semiconductor manufacturing में आगे निकलेगा उसको यहां पर एज मिलेगा एक मिलिट्री पावर बनने में, इसीलिए ये टॉपिक डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। उसके अलावा अगर आप प्रीलिम्स का क्वेश्चन देखेंगे 2014 का, तो इसके अंदर एक खास टेक्नोलॉजी फोटोवोल्टाइक सेल्स, यानी कि जिसके जिससे हम सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, उसके ऊपर यहां पर पूछा गया ये क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन कैसे रिलेटेड है दोस्तों, ये एक खास टेक्नोलॉजी पे क्वेश्चन पूछा गया है और सेमीकंडक्टर किस टेक्नोलॉजी पर आधारित है, कैसे मटेरियल उसमें इस्तेमाल होते हैं। सेमीकंडक्टर के एकदम स्पेसिफिक क्वेश्चन हमें प्रीलिम्स में अभी तक देखने को नहीं मिला है और ये एक एमर्जिंग टेक्नोलॉजीज का पार्ट है, क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज का पार्ट है। तो आने वाले समय में सब कुछ सेमीकंडक्टर से ही चल, अभी भी सेमीकंडक्टर से ही चीजें चल रही हैं।
तो सेमीकंडक्टर पर कभी भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस तरह से, बिल्कुल सेमीकंडक्टर को टारगेट करके। और GS paper two, GS paper three से रिलेटेड ये टॉपिक है, क्योंकि सेमीकंडक्टर पूरी इकोनॉमी के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही में जीएस पेपर टू में आप देखेंगे इंटरनेशनल रिलेशन से जुड़ा हुआ ये पूरा मुद्दा है और पूरे ग्लोबल लेवल पर जो भी यहाँ पर इवेंट्स चलेंगे उससे इंडिया पर क्या असर पड़ेगा ये इस बात पर भी निर्भर करता है। तो इंडिया पर क्या असर पड़ेगा ये भी इंपॉर्टेंट है, इंडिया के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती है वो भी इंपॉर्टेंट है। यहां पर पॉइंट ऑफ डिस्कशन जो हमारे इस पूरे वीडियो के अंदर रहेगा वो ये कि भाई आखिर चिप वॉर क्या है और सेमीकंडक्टर चिप क्या होती है, रीजन फॉर चिप वॉर, क्या कारण है इस चिप वॉर के होने के। साथ ही में यहां पर देखेंगे कि इसके अंदर जियोपॉलिटिकल एंगल क्या है, ठीक है, कैसे पूरे ग्लोबल लेवल पर ये वॉर जो चल रही है इसमें कौन सा टेक्नोलॉजिकल वॉरफेयर में जियोपॉलिटिकल एंगल क्या है ये देखेंगे, और इस चिप वॉर का इंपैक्ट क्या हो सकता है। साथ ही में भाई इंडिया के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती हैं और इंडिया ने सेमीकंडक्टर के क्षेत्र के अंदर क्या इंडिया ने यहां पर कदम उठाए हैं इंडिया के अंदर semiconductor manufacturing के लिए। आगे बढ़ने से पहले एक बार इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, स्क्रीन को पॉज करके मैं आपको इसका आंसर वीडियो के एंड में जरूर दूंगा। कहता है कि कौन सा लॉ है, इन चारों में से कौन सा ऐसा लॉ है जो ये कहता है कि जो नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर्स लगते हैं एक माइक्रो चिप के अंदर, सेमीकंडक्टर चिप के अंदर कुछ ट्रांजिस्टर्स लगते हैं जो सर्किट बनाते हैं, ये हर साल डबल हो जाते हैं, ठीक है। और ये कहता है कि इससे क्या होता है कि जो सेमीकंडक्टर जो चिप्स होती हैं, प्रोसेसिंग पावर कंप्यूटर की बढ़ाते हैं ये, और ये प्रोसेसिंग पावर सेमीकंडक्टर चिप्स की वजह से हर साल दुगनी हो जा, हर दो साल में डबल हो जाती है, ठीक है। तो यहां पर आपको बताना है कौन सा लॉ है इनमें से जो ये बोलता है कि सेमीकंडक्टर चिप्स जो है स्पीड जो है हर दो साल में डबल हो जा रही है, ठीक है। चलिए अब यहां पर देखते हैं चिप वॉरफेयर जो यहां पर हम पढ़ रहे हैं ये आखिर है क्या, ठीक है। ये हमने जान लिया कि भाई एक रेस है कि देश चाहते हैं यूएस और चाइना खासतौर पर कि एक दूसरे से आगे निकले सेमीकंडक्टर की मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, क्योंकि सेमीकंडक्टर जो चिप है आज के समय में कोई सी भी ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जो कि सेमीकंडक्टर चिप के बिना चल रही हो। आपके कंप्यूटर, आपकी स्मार्ट वॉच, इसके अलावा जितने भी इंपॉर्टेंट डिजिटल टूल्स हैं सब यहां पर डिफेंस के, डिफेंस में, कार्स तक में सेमीकंडक्टर चिप लगती है। हर एक डिजिटल चीज के अंदर आज सेमीकंडक्टर चिप लगी हुई होती है। तो यहां पर अब न्यूज जो निकल कर आई है इसमें, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज यह है कि नेदरलैंड्स क्या करता है, नेदरलैंड्स के पास टेक्नोलॉजी है, एक्सक्लूसिव टेक्नोलॉजी है नेदरलैंड्स के पास, ये ऐसी मशीन्स बनाता है। नेदरलैंड्स सेमीकंडक्टर चिप मैन्युफैक्चर नहीं करता, नेदरलैंड्स ऐसी मशीन बनाता है जो मशीन्स हेल्प करती है सेमीकंडक्टर चिप मैन्युफैक्चरिंग में, ठीक है। अब यहां पर ये जो टेक्नोलॉजी है स्पेशली किसके पास है, नेदरलैंड्स के पास। अब अगर किसी भी देश को चिप मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो उसको मशीन कहां से लेनी होगी, नेदरलैंड से। तो नेदरलैंड ने यहां पर क्या करा है, नेदरलैंड ने रिस्ट्रिक्शंस लगा दी है अपने मशीनरी एक्सपोर्ट पर जो वो चाइना को करता है, ठीक है। तो यूएस के, यूएस के लॉबी के चक्कर में, यूएस के दबाव में आकर और यूएस के कहने पर नेदरलैंड ने यहां पर जो मशीन है चाइना को एक्सपोर्ट करने पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी है।
साथ में यहाँ पर चाइना ने बदले में क्या करा है, चाइना यहाँ, चाइना ने यहाँ पर बदले में वो किया है जो चाइना कर सकता है। चाइना के पास रेयर अर्थ मेटल्स बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, क्रिटिकल जो मिनरल्स हैं, रेयर अर्थ मिनरल्स, चाइना के पास उसका काफी अच्छा भंडार है। तो चाइना के पास कंट्रोल है जर्मेनियम का और गैलियम, ये दो तरह के एलिमेंट्स हैं, दो तरह के मिनरल्स हैं जो कि इस्तेमाल होते हैं सेमी, semiconductor manufacturing में। यानी कि अगर आपको चिप बनानी है तो आपको यहां पर इन दो मिनरल्स का सहारा लेना पड़ेगा, इन दो एलिमेंट्स का। तो चाइना ने क्या करा है, इन सेमीकंडक्टर के जो manufacturing है, सेमीकंडक्टर की manufacturing में इस्तेमाल होने वाले ये जो एलिमेंट्स हैं, इनके एक्सपोर्ट पर रोक लगा दी है। यानी कि चाइना ने भी अपने जो मिनरल्स एक्सपोर्ट हैं उस पर रोक लगा दी है कि भाई अगर अमेरिका या कोई और देश manufacturing सेमीकंडक्टर की करना चाहता है कि भाई करके दिखाओ, हमारे इन मिनरल्स के बिना आप कैसे कर लोगे, ठीक है। तो अभी फिलहाल ये दो, दो न्यूज निकल के आई है नेदरलैंड्स और चाइना के हवाले से। अब यहां पर अगर बात करें सेमीकंडक्टर चिप्स आखिर होती क्या है, तो आपने सुना होगा कि आईसी फूक गई, किसी डिवाइस की आईसी फूक गई, आईसी खराब हो गई, तो ये तरह की इंटीग्रेटेड सर्किटरी होती है। मतलब ये एक सर्किट सिस्टम होता है जो कि बड़े सर्किट सिस्टम को बहुत छोटा करते जा रहे हैं, लार्ज स्केल बड़े सर्किट सिस्टम को बहुत छोटा कॉम्पैक्ट करते जा रहे हैं। और आपने देखा होगा आपके कंप्यूटर में इंटेल की छोटी सी चिप लगी होती है, प्रोसेसर जिसको कहते हैं, वो आईसी, ये इंटीग्रेटेड सर्किटरी ही होती है। इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे छोटे छोटे सर्किट्स होते हैं, सिलिकॉन और बाकी एलिमेंट से मिलकर बनी होती है, जैसे कि, जैसे कि गैलियम, आर्सेनाइड, इन सबसे। तो यहां पर क्या होता है, सर्किट्स होते हैं, और ये सर्किट्स क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को इस तरह से पास करते हैं, प्रोसेस करते हैं कि हमारी जो इमेजेस हैं या फिर जितना भी डेटा कंप्यूटर में जाके जो प्रोसेस होता है, चाहे इमेजेस हों, वीडियोस हों, उसके अलावा कोई भी डेटा, वो सब प्रोसेस होता है किन इन सर्किट्स, ये जो छोटे छोटे सर्किट्स हैं इनकी मदद से, ठीक है। तो यहां पर ये छोटे सर्किट्स जो हैं डेटा को प्रोसेस करने में मदद करते हैं। अब आपके जो सर्किट्स हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट्स, यानी कि इस चिप के अंदर आपके सर्किट्स जितने ज्यादा छोटे होते जाएंगे और जितने ज्यादा फाइन होते जाएंगे, उतना आपका डेटा प्रोसेसिंग उतना फास्ट होता जाएगा। तो जो डिजाइन है सर्किट्स के अंदर, जो सर्किट का डिजाइन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है चिप manufacturing के अंदर। आपका डिजाइन आपकी प्रोसेसिंग स्पीड बताता है, उसको बढ़ाता है, उसको कंट्रोल करता है, ठीक है। तो चिप manufacturing में डिजाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही कॉम्प्लेक्स काम है। बहुत माइक्रो लेवल पर जाकर सर्किट्स डिजाइन करने होते हैं जो कि डेटा को प्रोसेस करते हैं। इसलिए हर देश के पास ना तो ये टेक्नोलॉजी है, सिर्फ मैन्युफैक्चर करना एक अलग बात है, डिजाइनिंग भी एक अलग बात है। तो डिजाइन, सर्किट को डिजाइन करने की कैपेबिलिटी हर देश में नहीं है, साथ में manufacturing की कैपेबिलिटी भी हर देश में नहीं है। और इसीलिए इसको अब इन चिप्स को new oil कहा जाता है, इन चिप्स को new oil कहा जाता है। बहुत ज्यादा ये जरूरी है जितना भी डिजिटल एनवायरनमेंट इकोसिस्टम है पूरी दुनिया में। 2020 के अंदर हुआ क्या था, कोविड की रिस्ट्रिक्शंस की वजह से chip supply chain disruption हो गया था। चाइना में जो चिप manufacturing थी उनके प्लांट्स बंद हो गए।
जो माल है एक जगह से दूसरी जगह नहीं ट्रांसपोर्ट हो पा रहा था, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में रुकावट आई थी। ऐसे में क्या हुआ, पूरी दुनिया के अंदर सेमीकंडक्टर चिप्स जो थी उनकी शॉर्टेज होनी शुरू हो गई थी। और ऐसे में क्या हुआ था, जिन डिवाइसेस में ये चिप्स इस्तेमाल होती हैं उनके दाम बढ़ गए थे। और लॉकडाउन में हमने देखा था कि इंडिया के अंदर आपने देखा होगा तो ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर गिरावट हमें देखने को मिली थी लॉकडाउन के, यानी कि 2021 तक ये गिरावट हमें देखने को मिली थी, लेट 2021 तक। क्यों? क्योंकि जो सेमीकंडक्टर चिप कार्स के अंदर लगती है वो शॉर्टेज में हो चुकी थी और यहाँ पर लोगों को काफी वेट करना पड़ रहा था कार्स वगैरह को अपना डिलीवरी लेने के लिए। आप देख सकते हैं ये इंटीग्रेटेड इस, इसके अंदर सर्किट्स इस तरह से होते हैं माइक्रो लेवल पर, ठीक है। तो ये हैं आईसीज यानी कि सेमीकंडक्टर चिप्स। अब इन चिप्स का जो ये जो वॉर चल रही है, चिप वॉर चल रही है पूरी दुनिया में, इसका बैकग्राउंड आखिर क्या है? तो इसका बैकग्राउंड ये है कि भाई आ, supply chain disruption आ गया था कोविड के जमाने में, कोविड के समय पर अभी, ठीक है। उसके अलावा यहां पर जापान के अंदर जो माइक्रोचिप manufacturing यूनिट है उसके अंदर आग लग गई थी, इससे भी सप्लाई चेन शॉक यहां पर देखने को मिलेगा। साथ में यहां पर इस चिप वॉरफेयर का जो बैकग्राउंड है इसके अंदर सप्लाई शॉक के साथ साथ चाइना के एम्बिशंस भी इंपॉर्टेंट है। चाइना क्या कर रहा है, चाइना लगातार अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी बढ़ाता जा रहा है और ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों ये वॉरफेयर से रिलेटेड है, इसको अभी समझेंगे, ठीक है। उसके अलावा अगर आप यहां पर देखें, ये जो चिप वॉर है ये आपको 2020 के आसपास भी देखने को मिलेगी, जब चाइना की कंपनीज के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी यूरोपियन कंट्रीज के द्वारा, इंडिया के द्वारा और अमेरिका के द्वारा। तो जैसे हुआवे और ZTE कंपनी जो है इनके 5G इक्विपमेंट्स पर जो है रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी। तो ये जो पूरा बैकग्राउंड है चिप वॉरफेयर का, यहां पर आप देख सकते हैं, इस सभी समय के दौरान यूक्रेन रशिया वॉरफेयर के दौरान भी यहां पर supply chain disruption आता है। अब यहां पर अगर बात करें कि इसमें ताइवान का क्या रोल है, अब यहां पर पिक्चर में ताइवान आता है, यूएस और चाइना की ये जो वॉरफेयर है इसमें ताइवान का क्या रोल है। ताइवान दरअसल पूरी दुनिया का लीडर है चिप मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। ये 60% जो पूरा सप्लाई चेन है चिप मैन्युफैक्चरिंग की, जितना भी प्रोडक्शन है इसके अंदर 60% कंट्रीब्यूशन ताइवान का है, यानी कि ताइवान एक बहुत बड़ा प्लेयर है चिप मैन्युफैक्चरिंग की जहां तक बात है। उसके अलावा जो हाई ग्रेड चिप मैन्युफैक्चरिंग है, यानी कि जो डिफेंस के इक्विपमेंट्स में यूज होगी, स्पेस इक्विपमेंट्स में यूज होगी, जो हाई क्वालिटी चिप मैन्युफैक्चरिंग है उसके अंदर 90% जो शेयर है, 90% जो कंट्रीब्यूशन है वो किसका है, वो ताइवान का है, अकेले ताइवान का। और जब अगर यूएस की बात करें तो यूएस का जो मार्केट शेयर है वो 12% के करीब है, यूरोपियन कंट्रीज का कुल मिला के इनका 9% के आसपास है। और यहां पर अगर बात करें चाइना की, तो चाइना जो है एक बहुत बड़ा प्लेयर नहीं है semiconductor manufacturing में, लेकिन इसके, इसका जो semiconductor manufacturing है चाइना का, अब ये बहुत स्पीड से बढ़ रहा है। लगभग 30% का सीएजीआर यानी कि कंपाउंड एनुअल ग्रोथ जो है, एनुअल ग्रोथ 30 परसेंट के सेक्टर से चाइना के अंदर मैन्युफैक्चरिंग बढ़ रही है, यानी कि आने वाले समय में चाइना बहुत जल्दी मार्केट को कैप्चर कर सकता है। तो चाइना में हालांकि अभी जो चाइना है 90 परसेंट डिपेंड करता है सेमीकंडक्टर के इंपोर्ट्स पर, या फिर अगर चाइना के अंदर कोई कंपनी मैन्युफैक्चर कर रही है सेमीकंडक्टर तो वो फॉरेन कंपनी है। तो चाइना के अंदर अगर मैन्युफैक्चर हो भी रहा है तो फॉरेन कंपनी के द्वारा हो रहा है, जैसे कि ताइवान हो गई, या फिर उसके अलावा 90 परसेंट मैन्युफैक्चर इंपोर्ट हो रहा है, ठीक है। अब यहां पर चाइना की आप देख सकते हैं ग्रोथ रेट कितनी फास्ट है। तो ये अमेरिका के लिए एक सिरदर्द है कि आने वाले समय में चाइना जो है पूरा जो सेमीकंडक्टर की मार्केट है इस पर कंट्रोल कर सकता है। और अगर आप देखें अभी ताइवान जो है, ताइवान को लेकर डिस्प्यूट है, चाइना उसको क्लेम करता है, यूएस चाहता है कि ताइवान एक इंडिपेंडेंट कंट्री की तरह फंक्शन करे। तो अभी जो ताइवान का जो ट्रेड इकोसिस्टम है वो अभी थोड़ा फ्री है, लिबरल है। उससे क्या है, उससे यह है कि चाइना का उस पर कंट्रोल नहीं है। तो चाइना का भी कंट्रोल ग्लोबल सप्लाई चेन जो है चिप मैन्युफैक्चरिंग की, उस पर चाइना का कंट्रोल नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर ताइवान को इन केस आगे चल के कभी भी हो सकता है, यह खतरा है कि ताइवान को चाइना अटैक करके भी अपने अंडर ले सकता है, क्योंकि अब रशिया ने एग्जाम्पल सेट यूक्रेन का कर दिया है, ठीक है। यूक्रेन का एग्जाम्पल जैसे क्रीमिया को 2014 में ले लिया था, उसके अलावा अभी लड़ाई कर ली। यहां पर हो सकता है कल को ताइवान पर अटैक करके चाइना उसको अपने अंदर मिला ले। क्यों? क्योंकि चाइना मानता है कि ताइवान जो है एक प्रोविंस है चाइना का, जो कि उससे थोड़ा अलग रह रहा है, विचारधारा अलग होने की वजह से, बाकी वो प्रोविंस चाइना का ही है। लेकिन यहां पर बाकी कंट्रीज जो हैं अलग अलग कंट्रीज को मानती हैं, इंडिपेंडेंट स्टेट भी मानती हैं कुछ कंट्रीज ताइवान को। तो यहां पर अगर बात करें, अब यहां पर खतरा यह है, अमेरिका को चिंता यह है कि जिस दिन अगर अटैक हो गया, कब्जा हो गया, तो ग्लोबल सप्लाई चेन जो है चिप मैन्युफैक्चरिंग की, उस पर चाइना का कब्जा हो जाएगा। और इस दुनिया के अंदर कोई ऐसा इक्विपमेंट नहीं है, लेटेस्ट डिजिटल कोई बड़ी टेक्नोलॉजी नहीं है जिसके अंदर चिप मैन्युफैक्चरिंग का इस्तेमाल, चिप जो है उसका इस्तेमाल ना होता हो। अब अगर बात करें यहां पर, अगर आपको वर्ल्ड क्लास मिलिट्री बनानी है आने वाले समय में, तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे चलेगी। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस पे आधारित होगी भाई? कितने सोफिस्टिकेटेड आप इक्विपमेंट्स बनाएंगे, आप कितने सोफिस्टिकेटेड डिवाइसेस बनाएंगे, जितने सोफिस्टिकेटेड डिवाइसेस बनाएंगे उत, उतना, क्योंकि भाई आपको डेटा बहुत प्रोसेस करना है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? डेटा पे चलती है। जितना डेटा आप डालेंगे, जितना डेटा प्रोसेस होगा, जितने अच्छे से प्रोसेस होगा, उतने अच्छे आपके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डिवाइसेस काम करेंगे। आने वाले जमाने में आप देखिए ड्रोन अटैक अभी भी बिना इंसान के होते हैं, ठीक है। आने वाले समय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा इस्तेमाल होने वाला है मिलिट्रीज वगैरह के अंदर। इसके लिए डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होगा और लार्ज स्केल डेटा प्रोसेस करने के लिए आपको फाइन क्वालिटी की चिप मैन्युफैक्चरिंग चाहिए होगी, आपको फाइन क्वालिटी के सेमीकंडक्टर चिप्स चाहिए होंगी। और यही खतरा है कि कल को चलकर अगर चाइना इसके ऊपर कंट्रोल कर लेता है ग्लोबल सप्लाई चेन पर, तो यहां पर समस्या हो सकती है अमेरिका के लिए। और इसलिए भी अमेरिका चिंतित है क्योंकि भाई चाइना ने अपना जो खर्चा है बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है अपनी डोमेस्टिक चिप manufacturing के ऊपर, ठीक है। और चाइना का टारगेट है कि इसको दो हज़ार उनचास तक वर्ल्ड क्लास मिलिट्री बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नेक्स्ट जनरेशन वॉरफेयर है ये पूरी तरह से डिपेंड करेगा किस पे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे और डेटा प्रोसेस करने की कैपेसिटी पे। आप देख सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस तरह से दिखाया गया है कि यहाँ पर जो सोल्जर्स हैं, सोल्जर्स को किस तरह से जो डिवाइसेस हैं ये असिस्ट कर रहे हैं कि डेटा उन तक ट्रांसफर कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं पूरी लोकेशन। जैसे आप गेम खेलते हैं, आने वाले समय में एक एक फौजी को एक एक फौजी की लोकेशन पूरी पता होगी कौन कहां से आ रहा है कैसे, तो बहुत ज्यादा डेटा का इस्तेमाल हो सकता है। उसके अलावा जो डिवाइसेस हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, इस तरह के आप देख सकते हैं मैन मेड जो जो डॉग्स हैं इस तरह के यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। साथ ही में अब यहाँ पर इस पूरे सिनारियो में जो वॉर चल रही है, हम समझ गए इसमें जियोपॉलिटिक्स कहाँ पर है और ये पूरा आखिर माजरा क्या है। उसके अलावा यहाँ पर बात करें तो यूएस ने और क्या स्टेप्स लिए हैं। यूएस ने दरअसल लॉबिंग करी, यूएस ने दबाव बनाया, प्रेशर बनाया जापान के ऊपर, नेदरलैंड्स के ऊपर और बाकी यूरोपियन कंट्रीज के ऊपर। तो यूरोपियन कंट्रीज ने तो 2020 के अंदर चाइना के 5G इक्विपमेंट्स खरीदने से मना कर दिया था। उसके अलावा यहाँ पर नेदरलैंड्स ने क्या करा अभी दबाव में आके कि भाई हम आपको जो मशीन manufacturing में इस्तेमाल होती है, चिप manufacturing में, वो आपको नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि नेदरलैंड्स में ही वो मशीन बनती है, ठीक है। बहुत ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड, बहुत एक्सपर्टीज वाला मामला है ये manufacturing, ठीक है। डिजाइन में एक्सपर्टीज होना, manufacturing में एक्सपर्टीज होना, उसके अलावा मशीन जो बनानी है, जो जो मशीन इस्तेमाल होगी उसकी एक्सपर्टीज अलग होना। तो यहाँ पर नेदरलैंड्स ने और जापान ने क्या करा है, यहाँ पर कुछ अपनी जो रिस्ट्रिक्शन है वो टाइट कर रिस्ट्रिक्शन लगाई है चाइना को जो चीज माल एक्सपोर्ट करते हैं चिप manufacturing से रिलेटेड उसके ऊपर। तो ये स्टेप यूएस ने लिया है। साथ ही में यहाँ पर यूएस ने और क्या किया है, ठीक है, यूएस ने यहाँ पर अपने देश के अंदर भी एक कानून पास किया है, चिप्स एंड साइंस एक्ट, यानी कि कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है semiconductor manufacturing, आप समझ सकते हैं। पूरी इकोनॉमी आने वाले समय में पूरी इकोनॉमी और पूरा वर्ल्ड डोमिनेंस जो है अमेरिका का वो डिपेंड करता है इस चिप manufacturing टेक्नोलॉजी पे, अगर उसका कंट्रोल बना रहता है तो। यहां पर इसके ऊपर 280 बिलियन डॉलर पास करे हैं अपने देश के अंदर डोमेस्टिक रिसर्च और फंडिंग को यहां पर बढ़ाने के लिए। उसके अलावा अब यहां पर अगर बात करें, चाइना ने अभी क्या करा है, चाइना ने जो ये जो नेदरलैंड्स ने एक्सपोर्ट बैन लगाया है, चाइना ने इसके बदले में जर्मेनियम के ऊपर और गैलियम जो कि इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं, एलिमेंट्स हैं, इस्तेमाल होते हैं, इसके रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। अब यहां पर जो एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना है कि भाई ये जो स्टेप चाइना ने लिया है इससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि चाइना के पास हालांकि लार्ज स्केल में ये सारे मिनरल्स हैं, लेकिन इनके सब्सटीट्यूट्स का इस्तेमाल करके बड़ी आसानी से semiconductor manufacturing की जा सकती है, ठीक है। यानी कि बाकी जो मिनरल्स हैं उसके उसके आधार पर भी और बाकी देश में जो देशों में रिसोर्सेज हैं उसको अगर ध्यान में रखा जाए तो सब्सटीट्यूट अगर सब्सटीट्यूट और बाकी मिनरल्स ध्यान में रखें तो यहाँ पर चिप manufacturing पर बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा। लेकिन फिर भी चाइना ने जो अपनी तरफ से हो सकता है वो किया। चाइना ने एक तरह से वार्निंग दी है कि भाई चाइना के पास ऐसा नहीं है कि वो प्रेशर में आएगा, उसके पास भी लेवरेज है, वो भी उसका इस्तेमाल कर सकता है और आपके दबाव में नहीं आएगा। अब यहाँ पर ताइवान जो है फिर से क्वेश्चन में आता है, क्योंकि ये यूएस और चाइना के बीच में वॉरफेयर चल रही है। ताइवान अभी लीडर है और यहाँ पर कोशिश की जा रही है अमेरिका के और चाइना के द्वारा कि वो इंडिपेंडेंटली दोबारा से manufacturing, जो चिप manufacturing है उसको आगे बढ़ाएँ अपने देश में। चाइना भी चाहता है, कंट्रोल करना चाहता है इस सप्लाई चेन को। अब यहाँ पर ताइवान को ये खतरा है कल को उस पर अटैक हो गया तो उसकी manufacturing यूनिट्स और बाकी जो पूरी सप्लाई चेन है वो उस पर कंट्रोल चाइना का हो जाएगा। तो ताइवान क्या कर रहा है, ताइवान यहाँ पर अपना ये जो प्रोडक्शन है चिप manufacturing का, इसको डाइवर्सिफाई कर रहा है। इस ताइवान की ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट पहले चाइना में थी, अब ताइवान क्या कर रहा है साउथ एशिया के अंदर, जैसे कि बात करें तो इंडिया के अंदर भी आप देखेंगे ताइवान की कुछ कंपनीज इंडिया में भी अब यहाँ पर manufacturing कर रही है। जैसे आईफोन जो है वो फॉक्सकॉन कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है इंडिया में, साउथ इंडिया में, तमिलनाडु में उनकी यूनिट्स आपको मिलेंगी। फॉक्सकॉन एक ताइवान की कंपनी है। अब चिप manufacturing के लिए भी इंडिया में इसको बूस्ट दिया जा रहा है कि ताइवान की कंपनी और बाकी कंपनीज, अमेरिकन कंपनीज इंडिया में आके इन्वेस्ट करेंगे और जो ग्लोबल सप्लाई चेन है चिप manufacturing की, इसको डाइवर्सिफाई करें, उसके सेंटर्स ताइवान से हटा के इंडिया की तरफ, जापान की तरफ, ऑस्ट्रेलिया की तरफ, बाकी देशों में भी इसको पहुंचाएँ, ताकि एक ऐसा ना हो कि एक देश पर कब्जा कर लिया और पूरी सप्लाई चेन डिसरप्ट हो गई, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यहां पर इंडिया एक बेटर ऑप्शन के रूप में देखा जा रहा है कि भाई फिलीपींस और बाकी इंडोनेशिया, बाकी कंट्रीज में भी हम चिप manufacturing कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा यूएस जो है, यूएस के साथ और बाकी यूरोपियन कंट्रीज में भी ऑप्शन की तलाश की जा रही है। अब इंडिया के लिए यहाँ अपॉर्चुनिटी कहाँ पर आती है दोस्तों? बहुत ज़्यादा क्रिटिकल टेक्नोलॉजी है चिप manufacturing आने वाले फ्यूचर के लिए, ठीक है। अगर टेक्नोलॉजी का ईज और एक्सेस बढ़ाना है आपको तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिया के लिए अपॉर्चुनिटी है कि इंडिया इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करे। ये जो डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत पड़ रही है ताइवान को अपने manufacturing सेंटर्स को, तो इंडिया उसके लिए एक बेटर ऑप्शन बनकर उभर कर सामने आए। अब यहाँ पर ताइवान आप देख सकते हैं, ताइवान जो है इंडिया की तरफ भी देख रहा है कि भाई वो कुछ अपने manufacturing यूनिट्स को रिलोकेट करे जहां पर वो सेमीकंडक्टर वगैरह को इंडिया के अंदर प्रोड्यूस करे, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। अब इंडिया को ज़रूरत है कि इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना है तो ऐसी पॉलिसी इनिशिएटिव्स लेने होंगे सरकार को, ऐसे इंसेंटिव्स देने होंगे semiconductor manufacturing सेक्टर को कि भाई यहाँ पे ये सेक्टर जो है डेवलप हो पाए, भले ही बाहर से आने वाली कंपनी यहाँ पर manufacturing करे, लेकिन इंडिया में चिप manufacturing डेवलप हो, उससे क्या होगा, उसके दाम कम होंगे, हमारी इलेक्ट्रॉनिक आइटम सस्ती होंगी और ज़्यादा वो डेवलप्ड होगी, एडवांस होगी। तो यहाँ पर अगर बात करें, भारत सरकार ने यहाँ पर मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत यहाँ पर design and manufacturing ecosystem develop करने की कोशिश की है इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में। साथ में प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव जो स्कीम है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर्स बनाने की बात है, जहां पर इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर बनेंगे तो manufacturing इलेक्ट्रॉनिक्स को बढ़ावा देने की बात है, तो उसमें सेमीकंडक्टर यूनिट्स भी लगेंगी। साथ में यहां पर इंडिया ने डेडिकेटेड 2021 में छिहत्तर हजार करोड़ का एक मिशन लॉन्च करा है, इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन। इसके अंदर design linked incentive scheme scheme है। जैसे यहां पर पीएलआई है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, यहां पर डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है डीएलआई। तो सरकार ने ये इनिशिएटिव दिए हैं इंडिया के अंदर semiconductor manufacturing को बढ़ावा देने के लिए। और आप जैसा कि दोस्तों जानते हैं, मैं यहां पर वर्ल्ड हिस्ट्री की लाइव क्लास लेता हूं स्पेशल फ्री क्लासेस के अंदर, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। वर्ल्ड हिस्ट्री की क्लासेस अगर आपको लेनी है तो फ्री क्लासेस हैं। साथ ही में Unacademy के प्लस कोर्स में हम एनसीईआरटीज को डिटेल में स्टडी कर रहे हैं नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास तक, और हिस्ट्री की एनसीईआरटीज को कवर कर रहे हैं। नाइन्थ टेंथ की हो चुकी है, इलेवंथ की कर रहे हैं। Unacademy पे कोई भी कोर्स खरीदना है तो एस एम के लाइव कोड का इस्तेमाल करेंगे। किसी भी कोर्स को खरीदना है Unacademy पे एस एम के लाइव लगाएंगे। साथ ही में आपको यहाँ पर एनुअल प्राइसेस जो है इसके अंदर 50% का डिस्काउंट यहाँ पर देखने को मिल सकता है हाल ही में। और प्री मेंस इंटरव्यू तीनों ही स्टेजेस की तैयारी आपको कराई जा रही है और एनुअल प्राइसेस में बढ़ोतरी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर आपको डिस्काउंट भी अब यहाँ पर दिया जा रहा है। और 2024 के आरंभ बैच चल रहा है, ईएमआई पर आप ले सकते हैं। सभी सब्जेक्ट्स के Optional आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, मैथमेटिक्स से साइंस से लेके ह्यूमैनिटीज तक। उसके अलावा यहाँ पर आपको मुखर्जी नगर में अब ऑफलाइन सेंटर भी मिलता है Unacademy का। तो अगर आपको कोर्स कोई भी लेना हो तो याद रखेंगे एस एम के लाइव, ठीक है। चलिए तो यहां पर आगे बढ़ते हैं, अपना क्वेश्चन देखते हैं कि भाई कौन सा, इस, इस क्वेश्चन का जवाब आप देखेंगे कि कौन सा लॉ कहता है कि हर दो साल में semiconductor की जो कैपेसिटी है वो डबल होती जा रही है। तो ये कहता है मूर्स लॉ, ठीक है। तो उसका सही जवाब है ए मूर्स लॉ। और जाते जाते एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2012 का ये क्वेश्चन है, इसको अटेम्प्ट करेंगे, स्क्रीन को पॉज करके इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, इसका जवाब फिर हम आपको बाद में बताएंगे, ठीक है। तो इसको अटेम्प्ट करेंगे और अगर आपको इंस्टा पे मुझे फॉलो करना है तो मुझसे जुड़ सकते हैं और मेल भी कर सकते हैं कोई भी डाउट हो। तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।